Hello my dear friends, a warm welcome to you on my channel. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा consequences of wrongful dishonour of cheques. So परिणाम क्या होते हैं रॉन्गफुल DISHONOR OF CHEQUES का, मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सो DISHONOR OF CHEQUES आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि इसका मीनिंग क्या होता है। DISHONOR ऑफ चेक मतलब जब चेक में कुछ गलती होती है तो एक बैंक अपने कस्टमर को पैसे नहीं देता, अपने पेई जो है उसको पैसे नहीं देता, तो तब DISHONOR ऑफ चेक होता है। But wrongly dishonour of cheque क्या होता है, वो तो नॉर्मली हो गया। अब रॉन्गली क्या होता है, रॉन्गली का मतलब मैं आपको समझाऊंगा। फर्स्ट मैं आपको मीनिंग समझाऊंगा, उसके बाद कॉन्सिक्वेंसेस हम देखेंगे, उसका परिणाम क्या होता है। If dishonour is committed by mistake or by negligence on the part of the banker or his employees, then is considered as wrongful dishonor. So wrongfully dishonor cheque मतलब जब एक बैंकर के बैंकर की वजह से कुछ गलती होती है, या तो फिर उसकी मिस्टेक की वजह से, या तो फिर उसकी नेग्लिजेंस की वजह से अगर चेक बाउंस हो गया या तो फिर चेक डिसऑनर हो गया उसके वजह से, बैंकर के वजह से या तो फिर बैंक के एम्प्लॉय की वजह से अगर चेक बाउंस हुआ, या तो फिर चेक में कुछ मिस्टेक होने की वजह से अगर पेई को पैसे नहीं मिले, तो तब तब उसे हम कहेंगे WRONGLY DISHONOR OF CHEQUE. ये हो गया अपना मीनिंग। अब हम देखेंगे कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या होते हैं, इसका परिणाम क्या भुगतना पड़ेगा एक बैंकर को, वो हम देखेंगे। चलिए चलिए अब देखेंगे consequences of wrongly dishonour of cheque. So in normal circumstances, if a cheque is dishonoured, the defaulter may be punished with imprisonment up to 2 years or with a monetary penalty or with both as it is a criminal offence. This is in accordance with section 138 of the Negotiable Instrument Act 1881. So according to section 138 of Negotiable Instruction Act 1881 के तहत अगर नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में, नॉर्मल अगर अगर जो चेक दे रहा है अगर उसकी गलती रही तो उसे दो साल की दो साल तक सज़ा भी हो सकती है और उसे मोनालिटी पेनल्टी भी लग सकती है, तो फिर पेनल्टी भी लग सकती है उसे नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में, जब जो पे कर रहा है जो पे कर रहा है बंदा उसके ऊपर। ये मैंने बताया। अब मैं आपको बताऊंगा कि बैंकर की गलती हुई तो क्या होगा, बैंकर की गलती हुई तो उसका परिणाम क्या होगा। So however in case the cheque is dishonoured wrongfully, the banker must bear some penalty according to section 31 of the act. So when a customer has sufficient balance in his account, the banker is the bound to honor such a check. If he is failed to do so, he shall compensate the drawer for any loss or damage caused by such default. So in case अगर बैंकर की गलती रही, सो बैंकर की गलती रही, so according to section 31, section 31 के तहत जो जो एक्ट था नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, उसके एक्ट के तहत अगर यहाँ पर अगर बैंकर की गलती रही तो उसे एज ए कोर्ट, कोर्ट की तरफ से उसको कुछ पेनल्टी पड़ेगी, वो पेनल्टी उसे देनी होगी। और अगर जो भी पेयर है, अगर उसके बैंक में सफिशिएंट बैलेंस है और सारे चेक जो भी चेक के फॉर्म में रहना है, चेक सारा राइट रहा, अगर उसमें पेई की कुछ भी गलती नहीं रही, सारी गलती अगर बैंकर की रही, तो जो भी लॉस होगा, जो भी ड्रावर है उसका अगर कुछ भी लॉस होगा तो उसे उस लॉस का परिणाम उसे देना होगा, परिणाम जो भी होगा लॉस का। अब जैसे नॉर्मल को तो कुछ भी ना होगा, बट जो भी ट्रेडर रहेगा, जो बिजनेसमैन रहेगा, उसके दिन में बहुत ही सारे ट्रांजैक्शन चलेंगे। अगर उसे अगर कुछ भी लॉस होगा, अगर उसे कुछ भी डैमेज हुआ उसका, तो उसका सारा सारा जिम्मेदार बैंकर को या तो फिर एम्प्लॉय जिसके वजह से उस चेक नहीं चला, डिसऑनर हो गया, सो सारा का सारा परिणाम उस बैंकर को देना होगा और उसे मोनालिटी यानी पैसों की उसे फ़ाइन भी लगती है। पैसे की फ़ाइन वो कोर्ट डिसाइड करता है कि कितनी लगती है कितनी नहीं। नेक्स्ट है, the banker may dishonour the cheque intentionally without any valid reason और बाय मिस्टेक और due to negligence he has to compensate for the loss of the customer. So वही है यहाँ पर, अगर एक बैंकर इंटेंशनली रहने दे या तो फिर बाय मिस्टेक रहने दे या तो फिर उसकी नेग्लिजेंस की वजह से, अगर इसमें अगर बैंकर की कुछ भी गलती रही DISHONOR OF CHEQUES में, सो अगर कस्टमर का कुछ भी लॉस हुआ तो उसे कंपनसेट देना होगा, या तो फिर कुछ भी डैमेज हुआ तो उसका उसे बैंकर को कंपनसेट देना होगा और उसे पेनल्टी भी अलग लगती है। All this in accordance with the wrongful dishonour of the cheque by the banker in India with the help of the Negotiable Instrument Act 1881. So ये इंडिया में ये जब से ला, कानून लागू हुआ इंडिया में ये एक एक्ट आया है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट बोल के 1881, ये एक्ट के तहत ही इनको फाइन लगता है। सो आपको आई होप ये रॉन्गफुल DISHONOR OF CHEQUES का कॉन्सिक्वेंसेस का टॉपिक फुल्ली क्लियर हो गया होगा। हो गया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियोस आपको फ्यूचर में देखने को मिलेंगे मेरे चैनल पे। और जैसे मैं B.COM 2nd SEM NEP syllabus banking and banking law and practices, जैसे मैं law and practices of banking syllabus start कर दिया हूँ, ऐसे वीडियोस आपको आगे फ्यूचर में देखने को मिलेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो भी मेरे पिछले वीडियोस है उस उनका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, इसलिए एक बार जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स, बॉक्स चेक कर लीजिएगा। Thank you so much.